Garjna Nari चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम एक बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी बनाएँगे जो पनीर और घिया का एक ऐसा कॉम्बिनेशन होगा कि खाने वाले को खुद नहीं पता चलेगा कि वो शाही पनीर का जायका है या फिर घिया की सब्ज़ी। तो आज मैं जो स्वास्थ्य के लिए घिया और पनीर दोनों ही लाभदायक है और सब्ज़ी बनेगी तो एकदम परिवार के सदस्य देखेंगे क्या है। तो इसके लिए देखिए मैंने क्या क्या लिया है। आधा किलो घिया ली है और घिया का चुनाव करते समय ध्यान रहे बहुत ही कच्ची घिया इसमें चलेगी। दो टमाटर लिए, एक प्याज और चार से पाँच लहसुन के पोते लिए छील के और थोड़ा सा पनीर लिया है। सौ ग्राम के आसपास पनीर होगा। ये मैंने घर में ही पनीर बनाया है। अब देखिए सबसे पहले मुझे करना क्या है कि घिया को मैंने छील लिया, धो लिया है अच्छे से। और देखिए घिया इतनी कच्ची है, बहुत ही कच्ची घिया है। और ये लहसुन और प्याज को भी अच्छे से छील लिया है, टमाटर को भी धो लिया है, कुकर लिया है। कुकर में सिर्फ मैंने दो घूंट पानी डाला है, सिर्फ दो घूंट पानी डाला है और उसमें घिया डाल दिए। प्याज को मैंने बीच में क्रॉस कट लगाया और इसको मैंने घिया में डाल दिया। इसी तरह दोनों टमाटर भी क्रॉस कट लगा के हम घिया के अंदर ही डाल देंगे, क्योंकि इस तरीके से सब्जी बनाएँगे तो इसका रंग रूप कुछ अलग ही बनेगा। अब इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करती हूँ। नमक ध्यान रहे, मैं हमेशा सेंधा नमक का इस्तेमाल करती हूँ, समुद्री नमक मैं कभी नहीं करती। अब मैंने कुकर को बंद कर दिया है और इसको गैस पर रख देते हैं। ये दो मिनट में क्या होगी, घिया हमारी पक के तैयार हो जाएगी और साथ-साथ ग्रेवी के लिए तैयार हो जाएँगे। जब तक ये तैयार होती है मैं अपने पनीर को लेके छोटे-छोटे पीसेस में काट देती हूँ, क्योंकि बड़े पीस घिया कच्ची है तो उसमें अच्छे नहीं लगेंगे, और मैंने छोटे पीस में इनको कट कर लिया है। अब क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप है वो देख लीजिएगा। मैंने गैस पे एक छोटा पैन रखा है और उसमें एक टेबल स्पून ऑयल डाला है। जो भी ऑयल आप इस्तेमाल करते हैं वो डालिए। मैं तिल का तेल ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ, वो डाला है और उसमें मैंने एक पिंच के करीब हींग डाल दिया है। और अब इस हींग में मैंने पनीर को ऐड कर दिया और अब इसको थोड़ा सा हिला लेती हूँ। इसको ज़्यादा नहीं हमें करना है, बस हल्का सा हमें इसको सेकना है। इसको अदल बदल कर लेते हैं। मैं जब तक अदल बदल करती हूँ पनीर को, आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दूसरों को शेयर करिए ताकि नया मेथड हम सभी को बता सकें। और मेरी वीडियो का, पिछली वीडियो का जो थैंक्स है वो भी मैं आपको बताऊंगी। हरियाणा से इंदु बाला ने मुझे बहुत बड़ा सुझाव दिया है, वो मैं अभी बताऊंगी आपको, क्योंकि अभी मेरी घिया इधर उबल रही है। इंदु बाला ने सही बताया कि टूटी फूटी बनाते समय कलर आपको बाद में न डाल के पहले डाल लेना चाहिए। Thanks thanks बोलना चाहूँगी इंदु जी को कि आगे से इस चीज़ का ध्यान रखा जाएगा। आप भी कोई सुझाव देना चाहे तो बता सकते हैं। आप देखिएगा, मैंने कुकर को खोल लिया है। अब खोलने के बाद ये थोड़ा सा ठंडा हो गया था। टमाटर मैं एक चम्मच से बाहर निकाल लूँगी, प्याज को भी बाहर निकाल लूँगी और इसको घिया को एक तरफ रख देंगे। और आज की वीडियो का स्पेशल thanks जाता है कैलाश कुमारी गुरुग्राम के, जिन्होंने टूटी फूटी की डिमांड की है, तो उनको मैं कहना चाहूँगी कि आपके लिए मैं बनाकर तैयार रखूँगी। अब देखिएगा, ये मैंने आराम से इसको ठंडा रख करने के लिए रख दिया है। अब मैंने मिक्सी का जार लिया है। टमाटर जो थे उनके मैंने छिलके उतार दिए हैं और प्याज और टमाटर और मैं साथ में ऐड कर देती हूँ लहसुन। इसको मिक्सी में के जार में मैंने डाल दिया है। अब लाल मिर्च की बजाय मैं दो हरी मिर्च डाल देती हूँ। दो ही डालूँगी क्योंकि ये बहुत तीखी वाली मिर्च है, कान खोल देती है मिर्चें तो खाने से। अब इसको मैं मिक्सी के जार में डालकर पीस लेती हूँ। अब देखिए इस तरह इसका हम क्या करते हैं, एक फ़ाइन पेस्ट बना लेते हैं। अब देखिए इस तरह जब हमने बॉईल कर लिया प्याज को और टमाटर को, तो एक सिल्की सिल्की पेस्ट हमारा तैयार होता है। गैस पे मैंने फिर से कढ़ाई रखी है और उसमें एक ही टेबल स्पून मैंने फिर मैंने ऑयल डाला है। अब देखिए एक टेबल स्पून हमने पनीर किया जब डाल दिया था, एक अब डाल दिया है। अब उसमें मैंने जीरा ऐड कर दिया है। जीरे की चटर पटर की आवाज़ आती है तो मैंने दो इसमें लौंग ऐड कर दी, दो तेज पत्ते ऐड कर दिए, क्योंकि ये सब्जी को कुछ ज़्यादा रिच बना देते हैं। कुछ मसाले ऐसे होते हैं, हर एक सब्जी में अलग-अलग मसाले पड़ते हैं, ये नहीं है सभी में एक जैसे मसाले डाल दिए। अब देखिएगा जो हमने ग्रेवी तैयार की थी, जो हमारे जार में थी, वो मैंने पूरी इसमें ऐड कर ली। डालते ही आपको ग्रेवी का नज़र आता है, देखिए कितना चिकना है, सिल्की है। ये कुछ और नहीं है, ये सिर्फ इतना ही है कि जब घिया के साथ हमने इसको बॉईल किया था उसी का परिणाम है। अब मिक्सी के जार में थोड़ा पानी डाल के वो भी मैंने ऐड कर दिया है। अब इसको हमने दो मिनट पकाना है। जब तक मैं मेरा नेक्स्ट thanks है वो जाता है मनीषा और सुमन, ये हरियाणा के निवासी है। बिहार से भारती कल्प्रिट को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। और इसी के साथ संदीप बड़कोदिया को भी मेरा धन्यवाद जाता है, संदीप कुमार को धन्यवाद।
अब देखिए जो मेरी ग्रेवी का कलर है बहुत लाजवाब है। मसाले में मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा धनिया, थोड़ी हल्दी और थोड़ा नमक, क्योंकि नमक हम पहले भी डाल चुके हैं, आपने देखा पहले भी कम डाला था, अब भी। अब देखिएगा इस तरह की ग्रेवी, सिल्की सिल्की ग्रेवी बनके तैयार है। अब जब आप पनीर और घिया इसमें ऐड करेंगे तो वास्तव में सब्ज़ी बहुत ही लाजवाब बनेगी। देखिए जिन घरों में बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं ना, उनके लिए ये स्पेशल माओ के लिए मेरा आग्रह है कि आप सब्जी उनको पीट पीट कर मत खिलाइएगा, सिर्फ आप तरीका बदलिए और बच्चों को खिलाइए। अब पूरी जो ग्रेवी तैयार हो गई उसमें मैंने सबसे पहले पनीर के पीसेस ऐड कर दिए। अब साथ में कच्ची घिया, देखिए अब इसमें एक ध्यान रखना है, आपको पकी हुई घिया का इस्तेमाल नहीं करना, आपको कच्ची घिया का इस्तेमाल करना है। अब दोनों चीज़ों को ऐड कर दिया। अब दो मिनट मैं इसको बड़े अच्छे से क्या कर लूँगी, पका लूँगी। अगला थैंक्स जो मेरा है लास्ट वाली वीडियो का, वो है एक अशोक कुमार जी है और वे है झारखंड से, तो इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद है। कई लोग तो कहे कि ये पूछते हैं कि आप जो ग्रेवी अलग-अलग तरीके से बनाते हैं उनका फ़र्क क्या है। देखिए अलग-अलग तरह की ग्रेवी है, आप जिस भी चीज़ की सब्ज़ी बनाते हैं उनकी ग्रेवी उसी हिसाब से हम लोग क्या करते हैं, तैयार करते हैं। एक है भारती ने लिखा कि आपकी पनीर और हरी मिर्च की सब्ज़ी बहुत ही लाजवाब लगी, हमने ट्राई किया। तो भारती जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। अब आप मेरी ये सब्ज़ी देखिएगा किस तरीके से आपको इसका लुक नज़र आ रहा है। ये सब्ज़ी को मैंने बनाई और जैसे ही बेटा बाहर से आया तो बनाया कि बोला कि आज कुछ खास बना है, बहुत अच्छा है, जल्दी ले आओ। तो आप भी इंजॉय करिएगा, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। गर्जना नारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए।